हेलो दोस्तों, मैं अक्षता आपकी एजुकेटर आप सभी का स्वागत करती हूँ Global Online प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज के इस particular lecture number three of mathematical reasoning section के अंदर हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं that is percentage. So percentage के यहाँ पे हम दो पार्ट्स पढ़ने वाले हैं। पार्ट नंबर वन के अंदर हम परसेंटेज के बेसिक्स पढ़ेंगे, उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे। और दोस्तों ये जो परसेंटेज का टॉपिक है इसके अंदर हम बेसिक्स टू एडवांस लेवल तक पढ़ेंगे, जैसे कि हमने प्रीवियस टॉपिक्स पढ़े हैं। इसके अंदर मैं आपको अलग-अलग इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स भी शेयर करने वाली हूँ। So without any further ado lecture को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों Paper 1 के कंप्लीट कोर्स के बारे में आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहती हूँ। अगर आप फर्स्ट गो के अंदर एग्जाम को क्वालिफाई करना चाह रहे हो तो Paper 1 में 80 प्लस लाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी preparation को ध्यान में रखते हुए Global Online एप्लीकेशन आप सभी के लिए यहाँ पे कंप्लीट कोर्स लेकर आया है, जिसके अंदर आपको डेली लाइव लेक्चर्स के द्वारा पूरा सिलेबस जो है कवर किया जाएगा। सो, इस न्यू बैच के अंदर स्टूडेंट्स हम यहाँ पे आपको एमसीक्यू की प्रैक्टिस करवाएंगे, ना ही सिर्फ पीवाईक्यूज, उसी के साथ साथ अलग-अलग टॉपिक से अलग-अलग एमसीक्यूज प्रैक्टिस करवाएंगे। साथ ही साथ स्टूडेंट्स यहाँ पे फुल सिलेबस के मॉक टेस्ट भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इस मॉक टेस्ट में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के थर्टी थर्टी मिल जाएंगे मॉक टेस्ट, और ये मॉक टेस्ट आपको एग्जाम से पहले सॉल्व करना है। उसी के साथ साथ 2000 प्लस एमसीक्यू का एक क्वेश्चन बैंक, इसके अंदर आपको मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज के साथ साथ हाईली एक्सपेक्टेड जो कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं, इस टाइप के एमसीक्यूज यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। कोर्स की जो फीस है original that is 3000 rupees, after discount the fees is 1500 only. नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा कांटेक्ट कीजिए। उसी के साथ साथ आप एप्लीकेशन के द्वारा भी एक्सेस कर सकते हैं कोर्स को। एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है from the Google Play Store, open कीजिए, कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। इसके अंदर स्टोर नाम के आइकन के ऊपर क्लिक करना है। बाद में माई कोर्सेस में आपको एच पी टाइप करना है in the search tab. Type करने के बाद कोर्स ओपन कीजिए, कुछ इस टाइप का ओवरव्यू मिलेगा। कंटेंट में जाने के बाद आपको यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स डिटेल कोर्स के वीडियोस मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको लाइव लेक्चर्स भी आप एक्सेस कर सकते हैं हमारे daily. Okay, and other than that students यहाँ पे आपको 2000 प्लस एमसीक्यूज भी यहाँ पे प्रोवाइड किए गए। So do watch it. Course को एनरोल कीजिएगा। अगर कुछ क्वेरी है तो नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा आप कांटेक्ट कर सकते हैं फॉर द मोर इन्फॉर्मेशन।
ठीक है, सो अभी जो हम पैटर्न फॉलो करने वाले हैं यहाँ पे परसेंटेज पढ़ने के लिए, that will be, पहले तो परसेंटेज टर्म अंडरस्टैंड करते हैं, प्रतिशतता होता क्या है। अगर थोड़ा सा ये टर्म हम डिवाइड करेंगे एग्जाम्पल से पहले, थोड़ा सा मैं ये टर्म आपको एक्सप्लेन करना चाहती हूँ यहाँ पे परसेंटेज। ओके, सो यहाँ पे जो पर है, यहाँ पे प्रति इसका अर्थ होता है, you know, okay, और सेंट मतलब यहाँ पे सौ, मतलब प्रति सौ परसेंटेज, यही इसका मीनिंग है, राइट। तो जो कुछ भी हम यहाँ पे परसेंटेज प्रतिशतता कैलकुलेट कर रहे हैं, सो बेसिकली 100 वहां पे हम बेस पकड़ने वाले हैं इसका। मतलब क्या, फॉर एग्जाम्पल अभी यहाँ पे मैंने आपको दिया है कि 10% ऑफ 80 लीटर्स आपको कैलकुलेट करना है। तो जिसी भी चीज़ का, जिसी भी वैल्यू का, या फिर कोई भी आपको जो कुछ भी संख्या दे रखी है उसकी प्रतिशतता कैलकुलेट करना या फिर परसेंटेज कैलकुलेट करना करना होगा, तो उस वैल्यू को, उस चीज को, ओके, हम क्या कंसिडर करने वाले हैं, 100%। इट मीन्स यहाँ पे अभी आपको कैलकुलेट करना है 10% ऑफ 80 लीटर्स। तो हम यहाँ पे बेस के अंदर 80 लीटर्स को कंसिडर करेंगे 100%। प्लीज मार्क माय वर्ड्स, जिस भी चीज का, जिस भी संख्या का हम परसेंटेज कैलकुलेट कर रहे हैं उसको हम बेस वैल्यू 100% पकड़ने वाले, ईच एंड एवरी वैल्यू। तो किसका अभी हमें एग्जाम्पल के अंदर 10% निकालना है, किसका, 80 लीटर्स का। तो 80 लीटर्स के लिए मैं यहाँ पे कंसिडर कर रही हूँ 100%, ठीक है। तो मैं जो यहाँ पे आपको अभी चीज समझाने वाली हूँ, बेसिकली ढूंढना क्या है, 80 लीटर्स का 10%, राइट। सो मैं यहाँ पे कंसिडर करूंगी 80 litres as equal to ten, sorry 100%, ठीक है। अभी जब भी आपको किसी भी चीज़ का 10% या फिर 1% निकालने के लिए बोला होगा तो आपको जो ट्रिक यहाँ पे फॉलो करनी है वो क्या करना है, 80 litre value as it is आपको नीचे लिखना है, दोनों भी केस में, 10% निकालना हो या फिर 1% निकालना हो, करना क्या है, वैल्यू एज इट इज लिखनी है। जब आपको 10% बोला जाएगा आप क्या करोगे, एक डिजिट छोड़ के यहाँ पे डेसिमल पॉइंट दोगे। इट मीन्स 8.0, 8.0 माने 80 रहता है, मतलब 80 लीटर्स का 10% कितना आएगा, 8 लीटर आएगा, ठीक है। क्या किया हमने, जो वैल्यू देके रखी थी वो एज इट इज नीचे रखी है और एक डिजिट छोड़ के हमने डेसिमल पॉइंट दिया है। उसी के साथ साथ जब आपको 1 लीटर बोला जाएगा, सॉरी 1% बोला जाएगा जब ढूंढने के लिए, तब आप क्या करोगे, value 80 litre as it is नीचे लिखोगे। बट इस बारी क्या करना है आपको, दो डिजिट छोड़ के आपको डेसिमल पॉइंट देना है। इट मीन्स वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, 0.80, 0.80 माने 0.8 litres. सो 10% ऑफ 80 लीटर्स कितना हो गया, 8 लीटर।
वन परसेंट ऑफ 80 लीटर्स कितना हो गया, 0.8 litre. So this is the trick that we are going to follow to find the percentage quickly. Got it? Got it? So base basically होता क्या है, 10% माने टेन अपॉन हंड्रेड, ठीक है, टेन अपॉन हंड्रेड। बट डायरेक्टली मैं क्या कर रही हूँ, 10% निकाल रही हूँ, किसका, 80 का निकाल रही हूँ। सो टेन अपॉन हंड्रेड इंटू एटी, ये करने से अच्छा क्या है, 10 लीटर्स को मैंने डायरेक्टली 10 और 1% में कैसे लिख, लिख के लिया, डायरेक्टली जो वैल्यू थी जैसे कि वैसे नीचे लिख ली मैंने और एक डिजिट छोड़ के डेसिमल पॉइंट दिया। 1% के केस में मैंने क्या किया, 2 डिजिट छोड़ के डेसिमल पॉइंट दिया। So answer for this question is 10% of 80 litres is what, 8 litre. Basic सा क्वेश्चन था। और ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चंस देखेंगे हम और समझने के लिए। तो क्विकली फाइंडिंग परसेंटेज, कैसे जल्द से जल्द परसेंटेज निकालना है, किस चीज का परसेंटेज निकालना है। अभी क्वेश्चन पढ़ना, 10% ऑफ रुपीज टू सिक्सटी, दो सौ साठ रुपए के हमको 10% निकालने। मैंने क्या बोला था, जिसी भी वैल्यू क्या वैल्यू का या फिर जिसी भी संख्या का आप, आपको प्रतिशतता निकालना है उसको हम 100% कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे रुपीज टू सिक्सटी को मैं कंसिडर करूंगी 100%। अभी निकालना क्या है, इसका 10% निकालना है। तो 10% निकालने के लिए मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, वैल्यू एज इट इज लिखती हूँ, एक डिजिट छोड़ के यहाँ पे डेसिमल पॉइंट मैंने दे दिया। मतलब 26.0 माने 26 रुपीज, 26 रुपए, ये क्या हो गया, 10% हो गया, किसका, 260 रुपए का। अगर इस क्वेश्चन के अंदर आपको पूछा होता उन्होंने 1% निकालने के लिए, तो आप क्या करते, 260 को एज इट इज लिखते, दो डिजिट छोड़ के डेसिमल पॉइंट देते, 2.60 मतलब ही 2.6 रुपीज, ये क्या हो गया आपका 1% हो गया, किसका, 260 रुपीज का। गॉट इट? इस तरीके से हमको परसेंटेज क्विकली फाइंड करना आना चाहिए। अभी क्वेश्चन नंबर 2 देखना, यहाँ पे 1% ढूंढने के लिए बोला है किसका, 720 लीटर्स का। तो इसको कैसे ढूंढेंगे यहाँ पे देखना, 720 लीटर्स को मैं कंसिडर करती हूँ 100%, क्योंकि इसका 1% निकालना है, राइट, तो इसको हम कंसिडर करेंगे 100%। निकालना क्या है, 1%। तो पहले तो हम निकालेंगे 10%। हर बार ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, बट इनिशियल लेक्चर्स है इसलिए मैं बता रही हूँ आपको। यहाँ पे वैल्यू एज इट इज लिखेंगे, एक डिजिट छोड़ के यहाँ पे डेसिमल पॉइंट देंगे। इट मीन्स 72.0 माने 72 लीटर्स ही क्या हो गया यहाँ पे, टेन परसेंट हो गया किसका? सेवन ट्वेंटी का, ऑफ सेवन ट्वेंटी लीटर्स। ठीक है, अभी तो निकालना है वन परसेंट। वन परसेंट कैसे निकालेंगे? वही same thing, seven twenty value as it is लिखेंगे, दो डिजिट छोड़ के हम यहाँ पे डेसिमल पॉइंट देंगे। इट मीन्स सेवन पॉइंट टू लीटर्स, ये आपका क्या हो गया? This became the one percent of seven twenty litres. I hope आपको अभी समझ आया होगा। Okay, moving on to the next part now. Ten percent निकालना है अभी यहाँ पे सिक्स फाइव फोर नाइन फोर का, तो ये कैसे निकालेंगे? अगेन द सेम थिंग, आपको क्या करना है, किसी भी चीज का, किसी भी वैल्यू का, किसी भी संख्या का प्रतिशतता ढूंढना है, उसको हम कंसिडर करेंगे हंड्रेड परसेंट। तो इसको मैंने कंसिडर किया यहाँ पे हंड्रेड परसेंट, इसका निकालना है हमें टेन परसेंट। तो कैसे निकालेंगे? जो कोई भी वैल्यू है एज इट इज लिखेंगे यहाँ पे और एक डिजिट छोड़ के यहाँ पे डेसिमल पॉइंट देंगे। इट मीन्स यहाँ पे six thousand five hundred and forty nine point four ये क्या हो गया? टेन परसेंट हो गया। अगर आपको वन परसेंट बोला होता तो आप क्या बोलेंगे यहाँ पे? Six five four point nine four, that is two digits छोड़ के आपने डेसिमल पॉइंट दे रखा है। अगर यहाँ पे आपको जीरो पॉइंट वन परसेंट बोला होता तो आप क्या करते? Six five four nine four, three digits छोड़ के आप यहाँ पे डेसिमल पॉइंट देते। ठीक है, थोड़े से बेसिक बेसिक वाले क्वेश्चन हमने देख लिए। अब टेन परसेंट ढूंढना हमने देख लिया, वन परसेंट ढूंढना भी हमने देख लिया। व्हाट इफ अगर पूछा जाए thirty nine percent, thirty three percent, twenty three percent, तब क्या करना है? ओके, तो इसके लिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैंने दे, दे के रखा है, देखना अभी किसका वैल्यू निकालना है, थर्टी नाइन परसेंट निकालना है टू सिक्सटी रुपीज का। सेम थिंग कंसिडर करनी है, टू सिक्सटी रुपीज को मैं यहाँ पे कंसिडर करूंगी एज हंड्रेड परसेंट। निकालना क्या है अभी? थर्टी नाइन परसेंट निकालना है। सो थर्टी नाइन परसेंट निकालने के लिए अभी मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, इस थर्टी नाइन परसेंट को मैं स्प्लिट करती हूँ थर्टी परसेंट और नाइन परसेंट के अंदर। व्हाट डज इट मीन कि मैंने क्या किया, पहले थर्टी परसेंट निकालूंगी, फिर नौ परसेंट निकालूंगी, क्योंकि मुझे दस परसेंट निकालना आता है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है। उसी के साथ साथ मुझे वन परसेंट भी निकालना आता है। अगर मैं इस दस परसेंट को थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो मुझे मिलेगा थर्टी परसेंट, और इस वन परसेंट को नाइन से मल्टीप्लाई करूं तो मुझे मिल जाएगा नाइन परसेंट। दोनों को अगर मैं ऐड कर दूंगी तो मुझे मिलेगा थर्टी नाइन परसेंट, राइट। तो ये इजी जाएगा। या फिर मैं ऐसे कर सकती हूँ, इसके अंदर फोर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट पहले निकालूं, टेन परसेंट की हेल्प से पहले तो टेन परसेंट निकालूंगी, इसको फोर से मल्टीप्लाई करूंगी, निकालना क्या है थर्टी नाइन परसेंट। अगर इसमें से मैं वन परसेंट माइनस कर दूं, फोर्टी माइनस वन परसेंट, मुझे मिलेगा थर्टी नाइन परसेंट। Got it? तो ये काफी ज्यादा इजी जाएगा मुझे, दोनों भी मेथड से आप करोगे तो भी आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, जिसका वैल्यू का परसेंटेज निकालना है उसको कंसिडर करूंगी एज हंड्रेड परसेंट, ठीक है। Now I have to calculate the thirty nine percent. तो इसको क्या करती हूँ मैं, पहले निकालती हूँ टेन परसेंट। हमें पता है टेन परसेंट कैसे निकालना है, डिजिट एक डिजिट छोड़ के आपको डेसिमल पॉइंट देना है। It means rupees twenty six point zero माने ट्वेंटी सिक्स रुपीज ये आपका हो गया टेन परसेंट। मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ चार से। अगर टेन परसेंट को चार से मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिलेगा, फोर्टी परसेंट। सिमिलरली ट्वेंटी सिक्स को यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करती हूँ चार से तो मुझे क्या मिलेगा, फोर्टी परसेंट मिलेगा, right. So this is as simple as it is कि टेन परसेंट पहले निकाला, टेन परसेंट को चार से मल्टीप्लाई किया, टेन परसेंट था हमारा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स को चार से मल्टीप्लाई किया, मुझे क्या मिलेगा फोर्टी परसेंट, जो कि है वन जीरो फोर, ठीक है। Forty percent is equals to one zero four. अभी वन परसेंट भी हम निकाल सकते हैं टू सिक्सटी का, हमें पता है दो डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट देना है, माने वन परसेंट कितना आया हमारा टू पॉइंट सिक्स। तो फोर्टी परसेंट में से वन परसेंट अगर माइनस करूँ तो थर्टी नाइन मिलेगा। सिमिलरली वन जीरो फोर में से टू पॉइंट सिक्स आपको यहाँ पे माइनस करना है, इट मीन्स वन जीरो वन पॉइंट फोर यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा। ओके, सो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। इवन इफ अगर आप इस मेथड से जाओगे जहाँ पे आप थर्टी परसेंट प्लस नाइन परसेंट करोगे तब भी आपको थर्टी नाइन परसेंट वो मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी ये क्वेश्चन मैं आपको एज अ होमवर्क दूंगी जहां पे आपको ट्वेंटी सिक्स परसेंट ऑफ सिक्स नाइन्टी थ्री ढूंढना है, ठीक है। सॉरी, इसको आपको दो, आप दो तरीके से कर सकते हो सिमिलरली जैसे मैंने पिछले स्लाइड में भी आपको एक्सप्लेन किया था। ट्वेंटी सिक्स परसेंट ढूंढना है किसका, सिक्स ट्वेंटी, सिक्स नाइन्टी थ्री का, तो सिक्स नाइन्टी थ्री को हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे हंड्रेड परसेंट।
ठीक है, बट जो 26% है इसको हम स्प्लिट कर सकते हैं 20% प्लस 6% या फिर 30% माइनस 4%। दोनों भी मेथड से करोगे तो भी आंसर आपका वही आएगा, सेम आएगा। ठीक है, ठीक है, ये क्वेश्चन हम कर लेते हैं अभी यहाँ पे। देखना, जैसे कि 693 का मैं 10% निकालूं तो मुझे क्या मिलेगा, एक डिजिट छोड़ के डेसिमल पॉइंट, दैट इज 69.3, ये हो गया 10%। इसको 20% करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगी, इसको 2 से मल्टीप्लाई करूंगी, ये मिलेगा मुझे 20%। उसी के साथ साथ जो कि 69.3 है आपका, उसको भी मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगी, राइट, ये मिलेगा मुझे 138.6। सो 20% तो अभी मिल गया। What do we need again further, हमें जो चीज़ चाहिए यहाँ पे 6%। 6% ढूंढने के लिए पहले तो आपको 1% ढूंढना पड़ेगा। 693 का 1% क्या आएगा, decimal digit, decimal point after 2 digit, right, ये हो गया आपका 1%। इसको 6% करने के लिए मैं यहाँ पे 6 से मल्टीप्लाई करूंगी, तो यहाँ पे भी मैं 6 से मल्टीप्लाई करूंगी, दैट इज 6.93 इंटू 6 अगर मैं यहाँ पे करूंगी तो मुझे मिलेगा 41.58, राइट। तो आपको यहाँ पे मिल गया 20%, आपको उसी के साथ साथ यहाँ पे आपको मिल गया 41.5% जो कि 6% है। दोनों को ऐड कर देना है, आपको मिल जाएगा यहाँ पे 20% प्लस 6%, 20% आया हमारा 138.6 प्लस 6% आया 41.58, तो ये मिलेगा 180.18। So this is how you calculate the percentage short trick से, ओके। यहाँ पे मैं कॉमन परसेंटेज देखूंगी, ठीक है, पढ़ाऊंगी आपको। कॉमन परसेंटेज के अंदर बेसिकली हम परसेंटेज और फ्रैक्शन का रिलेशन देखेंगे। Why is it really important, ठीक है। तो ये आपका, अ, इस, इसीलिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि जो आगे वाले क्वेश्चंस मैं अभी लेने वाली हूँ ये कंप्लीटली डिपेंडेंट है upon this percentage and fraction relation. तो इसका मैं आपको एक हैंड रिटन नोट्स आज प्रोवाइड करूंगी व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, that is, that will be of just 2 pages, okay, जिसके अंदर परसेंटेज और फ्रैक्शन दोनों का रिलेशन मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। से-, सिंपली अगर अभी फिलहाल आज के लेक्चर के लिए कुछ इंपॉर्टेंस मैं यहाँ पे बताऊंगी जो, जो कि कॉमन परसेंटेज है, जैसे कि 1/2 को हम लिख सकते हैं 50%।
ठीक है, 50% माने one by two. Similarly we know that one by three माने thirty three point three three percentage. Okay, one by four it means twenty five percent को हम रिप्रेजेंट करते हैं with a fraction one by four. Similarly twenty percent को अगर रिप्रेजेंट करना हो तो हम फ्रैक्शन यूज कर सकते हैं one upon five. One upon six के लिए, ठीक है, sixteen point six six percent. अगर आपको किसी भी वैल्यू का sixteen point six six percent निकालने के लिए बोला गया होगा तो आप डायरेक्टली क्या यूज करोगे यहाँ पे वन बाई सिक्स फ्रैक्शन, क्योंकि ये कैलकुलेशन आपका सिंपल बना देगा, ठीक है। ओके, इसी के साथ साथ one by seven can be written as fourteen point two eight. अभी ये दो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम रेलेवेंट है, डायरेक्टली आपको fourteen point two eight percent कहाँ पे भी दिख सकता है, ठीक है। One upon eight can be written as twelve point five percentage, one upon nine, okay. जब भी अभी देखना मैं आपको कुछ यहाँ पे टिप्स शेयर करूंगी, ओके। जब भी आपको डिनोमिनेटर में नाइन दिखेगा, जब भी आपको डिनोमिनेटर में नाइन दिखेगा तब आप इलेवन का टेबल बोलोगे। इट मीन्स व्हाट, देखना अभी यहाँ पे लिखूंगी मैं one by nine, two by nine, साथ ही साथ थ्री बाय नाइन और four by nine. Similarly five by nine, six by nine के लिए भी up to eight by nine. Same thing, क्या करना है आपको इलेवन का टेबल। इट मीन्स डिनोमिनेटर में नाइन है, ऊपर क्या है one, eleven one jar eleven, so eleven point one one percent आएगा वन बाय नाइन के लिए फ्रैक्शन वैल्यू, ठीक है। So two by nine fraction value के लिए हम यहाँ पे लेंगे twenty two by twenty two point two two percentage. क्यों लिया twenty two point two two percent? क्योंकि डिनोमिनेटर में नाइन था, मैंने बोला है जब भी डिनोमिनेटर में नाइन आएगा आप टेबल बोलोगे इलेवन का, ठीक है। सो ऊपर न्यूमरेटर में टू है इसलिए इलेवन टू जार twenty two point two two. अभी देखना यहाँ पे डिनोमिनेटर में फिर से नाइन है, ऊपर थ्री है, so eleven three jar thirty three point three three percentage. Similarly numerator में अभी यहाँ पे फोर है, डिनोमिनेटर में नाइन है, इसीलिए forty four point four four percentage. Five by nine के लिए फिर, फिर से आप क्या करोगे, डिनोमिनेटर में नाइन है इसीलिए इलेवन का टेबल बोलना है, न्यूमरेटर में फाइव है इसीलिए फाइव बाय नाइन के लिए आप क्या लोगे fifty five point five five percentage. इसका कंप्लीट मैं आपको एक इमेज शेयर करूंगी आज के लेक्चर के बाद, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर आपने। सिक्स बाय नाइन के लिए sixty six point six six percentage, ठीक है, सेवन बाय नाइन के लिए seventy seven point seven seven percent, eight by nine के लिए eighty eight point eight eight percent, इस तरीके से। तो ये कुछ कॉमन फ्रैक्शंस मैंने बताए। अभी इसके अंदर इंपॉर्टेंट कौन से कौन से है, one by six, one by seven और वन बाय एट, ठीक है। ये कैलकुलेशन इजी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आपको तीन इस ऐसे फ्रैक्शन और परसेंटेज दिए। इसी के साथ साथ जो आपको फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन में दिखाई देगा that will be one by two, one by three, one by four and one by five, also one by six as well, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है। अभी इसके बाद अगर न्यूमरेटर में आपको यहाँ पे डिनोमिनेटर में, नॉट न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर में अगर आपको 11 दिख रहा हो तब क्या करना है। जैसे कि हमें, हमने अभी देखा है कि जब भी न्यूमर डिनोमिनेटर में 9 है, ठीक है, तब हम क्या कर रहे हैं, बेसिकली 11 का टेबल यहाँ पे रीड आउट कर रहे हैं, 11 टू ज़ा 22, राइट। सिमिलरली थ्री बाई नाइन के लिए 11 थ्री ज़ा 33, फोर बाई नाइन के लिए 44.44, इस तरीके से। बट जब डिनोमिनेटर में आपको 11 दिखेगा तब क्या करना है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वन अपॉन इलेवन, इसका कंप्लीटली अपोजिट, जब आपको डिनोमिनेटर में 11 दिखेगा तब आप 9 का टेबल बोलोगे। जैसे कि हमने देखा जब डिनोमिनेटर में 9 था तब हमने 11 का टेबल पढ़ा था, जब जब 11 है डिनोमिनेटर में तब हम क्या करेंगे, 9 का टेबल रीड आउट करेंगे। जैसे कि 9.09 is the value for 1 upon 11। Okay, similarly for 2 upon 11, 18.18 percentage. Okay, 3 upon 11 के लिए आप क्या लोगे, नाइन थ्री ज़ा twenty seven point two seven percentage and so on. इसी तरीके से फोर बाय इलेवन के लिए आप क्या करोगे, नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty six point three six percentage, L nine five ज़ा forty five. Okay, five upon eleven के लिए आप क्या करोगे, फोर्टी फाइव पॉइंट फोर फाइव। इस तरीके से आपको six by eleven, seven by eleven, eight by eleven, nine by eleven को आपको क्या करना है, सिंपली 9 का टेबल रीड आउट करना है। तो हमने आज कॉमन परसेंटेज पूरे देख लिए, यहाँ पे जितना नेसेसरी था मैंने उतना पूरा बता दिया। जो कुछ भी एक्स्ट्रा है मैं आपको वो परसेंटेज का जो इमेज शेयर करूंगी उसके अंदर आप देख लीजिएगा, प्लीज जरूर देखना है क्योंकि वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, अभी देखते हैं आज का very important question, the first question. Okay, if the income of A is 25% more than the uh, income of B, how much percent is B's income less than that of A? अभी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कंपैरिजन ऑफ परसेंटेज समझना इंपॉर्टेंट है। कंपैरिजन ऑफ परसेंटेज, तो देखते हैं पहले कि परसेंटेज का कंपैरिजन होता क्या है, ठीक है, फिर आते हैं क्वेश्चन की ओर। तो देखना अभी यहाँ पे सिंपली परसेंटेज कंपैरिजन एग्जैक्टली होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल परसेंटेज कंपैरिजन माने इसके अंदर आपको तीन स्टेटमेंट्स दिखेंगे। कौन से कौन से थ्री डिफरेंट स्टेटमेंट्स है और क्या डिफरेंट फॉर्मूला यूज करने वाले हैं हम हर, हर एक स्टेटमेंट के लिए, वो अभी पढ़ेंगे। पहला स्टेटमेंट है A is what percent of B, A is what percent of B. जब आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिलेगा जहां पे ending statement A is what percent of B बोला जाएगा, तब आप क्या लोगे फॉर्मूला यहाँ पे, A upon B into hundred. क्या लेना है? A upon B into hundred. Please ये तीनों भी स्टेटमेंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है for percentage comparison questions. So तीन स्टेटमेंट दूंगी और तीन अलग-अलग फॉर्मूलाज दूंगी मैं यहाँ पे। पहला फॉर्मूला है A is what percent of B के लिए, A upon B into hundred. दूसरा जो फॉर्मूला यहाँ पे, this are not the formulas basically but we can call it formula, okay. So दूसरा स्टेटमेंट जो हम यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं that is A is what percent, what percent less than B, मतलब ए कितना प्रतिशत कम है किसके कंपैरिजन में, बी के कंपैरिजन में। अभी देखना जिसके कंपैरिजन में आपको बोला गया है वो डिनोमिनेटर में जाएगा। माना क्या यहाँ पे पूछा क्या है आपको कि ए का कितना प्रतिशत कम है किसके कंपैरिजन में, बी के कंपैरिजन में। तो इस टाइप का जब आपको स्टेटमेंट दिखेगा, फॉर्मूला यूज करोगे difference, difference upon B into hundred. What is difference? Difference माने फर्क, फर्क मतलब दोनों के, दोनों का फर्क बेसिकली, मतलब ए की कुछ वैल्यू दी जाएगी आपको, सिमिलरली बी की भी कुछ वैल्यू रहेगी, तो दोनों का डिफरेंस जब निकालना रहेगा तब हम क्या करेंगे, दोनों को सब्सट्रैक्ट करेंगे, बड़े वैल्यू में से छोटी वैल्यू सब्सट्रैक्ट करेंगे। इसका भी हम जो है एक्सटेंशन देखेंगे आगे, ठीक है। Difference upon B into hundred, ये हो गया एक फॉर्मूला। और एक जो तीसरा फॉर्मूला है वो राइट डाउन करने से पहले मैं आपको बोलूंगी कि स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा पहले, ठीक है। इसका भी मैं इमेज व्हाट्सएप ग्रुप पे आज शेयर करूंगी। तीसरा जो फॉर्मूला है, तीसरा जो स्टेटमेंट है, that is B is what percent of, B is what percent more than A. पहले क्या देखा था हमने, A is what percent less than A, अब देखेंगे B is what percent more than A. तो यहाँ पे क्या आएगा फॉर्मूला, डिफरेंस, जिसके कंपैरिजन में आप परसेंटेज कैलकुलेट कर रहे हो वो नीचे जाएगा। यहाँ पे हम क्या निकाल रहे हैं, बी का प्रतिशत, किसके कंपैरिजन में, ए के कंपैरिजन में, ए के, अ, कंपैरेटिवली हम बी की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो ए जाएगा डिनोमिनेटर में और इंटू हंड्रेड एज इट इज। तो यहाँ पे तीन फॉर्मूलाज देखे हमने, ठीक है। एक बारी मैं रिवाइज कर देती हूँ आपको, आई होप आपने स्क्रीनशॉट लिया होगा। परसेंटेज कंपैरिजन में आपको तीन टाइप के स्टेटमेंट्स दिखेंगे। पहला स्टेटमेंट जो है इसके अंदर, that is A is what percent of B, A is what percent of B, okay, ये पहला स्टेटमेंट। इसके लिए फॉर्मूला हमने लिया A upon B into hundred. Please make a note of it, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। दूसरा स्टेटमेंट जो हमने देखा इसके अंदर, A is what percent less than B. इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग क्या है? ए कितना प्रतिशत कम है बी के कंपैरिजन में, जिसके कंपैरिजन में हम ले रहे हैं वो जाएगा डिनोमिनेटर में। डिफरेंस, डिफरेंस माने दोनों के अंदर का फर्क आपको निकालना है, अपॉन बी इंटू हंड्रेड। और तीसरा जो स्टेटमेंट यहाँ पे बनने वाला है that is B is what percent more than A, B is what percent more than A. तो यहाँ पे आप क्या करोगे, फिर से डिफरेंस, डिफरेंस अपॉन ए की वैल्यू इंटू हंड्रेड। ठीक है, ये तीन स्टेटमेंट्स के बेसिस के ऊपर अभी हम परसेंटेज कंपैरिजन के पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, so these are the three very much important formulas. अब फॉर्मूलाज तो लिख लिया हमने, अभी इसके ऊपर क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाएगा वो, वो सॉल्व करने से पहले और एक छोटा सा इंपॉर्टेंट बेस है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। इसका प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब देखते हैं कि परसेंटेज कंपैरिजन सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन किस टाइप से आता है एग्जाम के अंदर। देखना अभी क्या बोला जाता है कि for example A is 25% more than B अगर बोला जाए, ए 25% ज्यादा है, किससे ज्यादा? 25% ज्यादा है, किससे ज्यादा? ए बी से ज्यादा है। ठीक है, सो 25% ज्यादा है किसके कंपैरिजन में? बी के कंपैरिजन में। तो इसकी वैल्यू कैसी प्रेडिक्ट करनी है हमें? फॉर एग्जाम्पल अगर हम बी की वैल्यू ले रहे हैं हंड्रेड रुपीज, तो हंड्रेड रुपीज से 25% ज्यादा माने पच्चीस रुपए ज्यादा, इट मीन्स ए की वैल्यू कितनी आएगी? 125 आएगी। तो ये समझना इंपॉर्टेंट है, 25% ज्यादा किससे ज्यादा? बी से ज्यादा। तब हम क्या करेंगे, बी की वैल्यू 100 कंसिडर करेंगे। वाई 100 कंसिडर करना है? बिकॉज 100 के ऊपर परसेंटेज कैलकुलेट करना थोड़ा इजी बन जाता है, राइट। सो सिमिलरली अगर बोला जाए कि आपको ए का जो वैल्यू है वो 25% कम है अगर बोला जाए किसके कंपैरिजन में? बी के कंपैरिजन में, तो बी की वैल्यू फिर से हम 100 रुपए ही कंसिडर करेंगे बिकॉज 100 के ऊपर परसेंटेज कैलकुलेट करना इजी बन जाता है। यहाँ पे ज्यादा बोला था इसीलिए 25 रुपए हमने ऐड किए थे, बट यहाँ पे 25% कम बोला गया है। 100 रुपए के ऊपर 25% कम माने 25 रुपए कम, सो 100 माइनस 25 करना है आपको, ए की वैल्यू मिल जाएगी 75। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको बेस पढ़ा दिया। अभी चलते हैं क्वेश्चन की ओर। ठीक है, ये है क्वेश्चन नंबर 1। यहाँ पे क्या बोला है देखना, अभी ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये टाइप ऑफ क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार पूछे गए। अभी देखना, A's income is 25% more than that of B, मतलब ए का कितना ज्यादा है, 25% ज्यादा है इनकम किसके कंपैरिजन में? बी के कंपैरिजन में। How much percentage is B's income less than that of A? Question क्या पूछा है कि बी की इनकम कितनी प्रतिशत कम है किसके कंपैरिजन में? ए के कंपैरिजन में। अब इसको सॉल्व करने से पहले ओके, सो इसको सॉल्व करने से पहले आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया आना चाहिए कि मैम यहाँ पे हम क्या कंसिडर करने वाले हैं। सपोज बी की इनकम मैं कंसिडर करूंगी सौ रुपए, कितने रुपए? सौ रुपए। सो बी की इनकम हो गई यहाँ पे सौ रुपए। सो बी की कम अगर सौ है तो ए की इसकी पच्चीस परसेंट ज्यादा, ट्वेंटी फाइव परसेंट मोर है किसकी इनकम? बी, बी की कंपैरिजन में ए की इनकम। सो ए की इनकम कितनी हो गई? एक सौ पच्चीस। अभी देखना बी की इनकम हमें पता है सौ रुपए, ए की मिल गई एक सौ पच्चीस रुपए, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या पूछा है? हाउ मच परसेंट, अभी इसके ऊपर फोकस करना है, how much percent is income less than that of A. अभी हमने फॉर्मूला देखा था, परसेंटेज लेस जब हो तब हम क्या बोलते हैं? डिफरेंस, डिफरेंस अपॉन, जब परसेंटेज लेस पूछा है, जब परसेंटेज लेस पूछा है तो डिनोमिनेटर में क्या जाएगा? परसेंटेज मोर जाएगा। मतलब क्या, यहाँ पे बी की वैल्यू डिनोमिनेटर में जाएगी। प्लीज फॉर्मूला समझना है आपको, फिर से मैं वो चीज दोहराऊंगी यहाँ पे देखना। जब भी आपको परसेंटेज लेस पूछा है तो डिनोमिनेटर में परसेंटेज मोर जाएगा। सौ रुपये ज्यादा है, एक सौ पच्चीस ज्यादा है, एक सौ पच्चीस, तो डिनोमिनेटर में जाएगा एक सौ पच्चीस, यहाँ पे मैंने सौ, सॉरी, एक सौ पच्चीस डिनोमिनेटर में जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला समझना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या पूछा है? परसेंटेज लेस पूछा है। जब परसेंटेज लेस पूछा गया हो तो डिनोमिनेटर में बड़ी वैल्यू जाएगी, अगर परसेंटेज मोर पूछा होगा तो डिनोमिनेटर में छोटी वैल्यू जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंस कितना आएगा? ए की इनकम पता है मैम एक सौ पच्चीस है, यहाँ पे बी की इनकम है सौ रुपये, दोनों के अंदर का डिफरेंस कैलकुलेट करने के लिए सब्सट्रैक्शन करना पड़ेगा, दैट इट मीन्स हमको डिफरेंस मिलेगा यहाँ पे twenty five upon one twenty five into hundred. So twenty five five ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और जीरो, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। फिर से मैं एक, एक बारी और क्वेश्चन एक बार एक्सप्लेन करूंगी। क्वेश्चन के अंदर क्या दे के रखा था कि आपको बी की इनकम से पच्चीस परसेंट ज़्यादा ए की इनकम ऐसा बोला गया है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बी की इनकम कंसिडर करूंगी हंड्रेड रुपीज़। वाई हंड्रेड रुपीज़? क्योंकि इसके ऊपर परसेंटेज कैलकुलेट करना इजी है। अभी ए की इनकम इससे पच्चीस परसेंट ज़्यादा माने पच्चीस रुपये ज़्यादा, पच्चीस रुपये ज़्यादा इट मीन्स ज़्यादा बोल रहे हैं तो इसके अंदर ऐड हो जाएगा, माने सौ प्लस पच्चीस एक सौ पच्चीस रुपये जो है वो ए की इनकम हो गई, ठीक है। तो what is the question ना, क्वेश्चन क्या पूछा है कि how much percent is B's income less than that of A. Than that of A मतलब ए की जो इनकम है वो कितनी कम है पूछा है, कितनी कम है पूछा है, किसके कंपैरिजन में? ए के कंपैरिजन में।
दो चीज़ों से आप ये क्वेश्चन समझ सकते हो, जिसके कंपैरिजन में पूछा है वो डिनोमिनेटर में जाएगा, ठीक है, एक मेथड ये है, जिसके कंपैरिजन में पूछा है वो डिनोमिनेटर में जाएगा। यहाँ पे बी की इनकम पूछी है ए के कंपैरिजन में, तो ए डिनोमिनेटर में जाएगा, पॉइंट नंबर वन। दूसरा जो मेथड है जो यहाँ पे हम याद कर सकते हैं दैट विल बी कि percentage of B is how much less than A बोला है, मतलब लेस पूछा है तो डिनोमिनेटर में मोर वाली वैल्यू जाएगी। इस दोनों मेथड से आप याद कर सकते हो। तो परसेंटेज क्या पूछा है, लेस पूछा है, how much percent is B's income less than A, ठीक है, मतलब कम, ठीक है। तो क्या आएगा आपका फॉर्मूला, डिफरेंस, परसेंटेज लेस पूछा है इसीलिए परसेंटेज मोर वैल्यू, बड़ी वाली वैल्यू डिनोमिनेटर में जाएगी इंटू हंड्रेड। सो डिफरेंस कितना आएगा, ए की इनकम है मैम 125, बी की इनकम है यहाँ पे सौ रुपये, दोनों के अंदर का डिफरेंस सब्सट्रैक्शन से कैलकुलेट किया आया 25। मोर वैल्यू मतलब बड़ी वाली वैल्यू 125 बड़ी है 100 से, इसीलिए डिनोमिनेटर में 125 चला गया। 25 फाइव ज़ा 125, फाइव टू ज़ा 10 और 0, इसीलिए 20% आपका यहाँ पे आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है। अभी क्वेश्चन नंबर टू मैं आपको एज अ होमवर्क देती हूँ, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है, ट्राई करना है सॉल्व करने के लिए।